हेलो फ्रेंड्स, आज हम exercise 1.2 का क्वेश्चन नंबर 8 स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 8 है, एक class 7 में एक प्रोजेक्ट है गुड डीड नेवर डाई। यदि आप इस प्रोजेक्ट को कर रहे हैं, अटेम्प्ट कर रहे हैं, तो आपको प्लस फाइव पॉइंट्स डेली दिया जाएगा और यदि आप इस प्रोजेक्ट को नॉट अटेम्प्ट कर रहे हैं तो माइनस वन पॉइंट डेली दिया जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, if Vidushi did good deed for 18 days in the month of March, how much she scored. Means यदि विदुषी ने month of March month of March में 18 डेज वर्क किया है तो उसको कितना स्कोर मिला होगा। तो मंथ ऑफ मार्च में टोटल डेज कितने होते हैं, थर्टी फर्स्ट, ठीक है। तो मंथ ऑफ मार्च कितने डेज होते हैं मार्च में, थर्टी फर्स्ट, जिसमें उसने कितने दिन काम किया है, ओनली 18 डेज। और 18 डेज काम किया है तो डेली उसको plus five plus five points मिल रहा था, तो 18 डेज में कितने पॉइंट हो गए होंगे उसके, 18 into five means 90 points. But उसने कितने दिन उस प्रोजेक्ट को नॉट अटेम्प्ट किया, तो थर्टी फर्स्ट में से 18 माइनस कर दीजिए, 13 डेज। तो 13 डेज उसने क्या किया, नॉट अटेम्प्ट. और नॉट अटेम्प्ट करने पे कितने पॉइंट थे, माइनस वन, तो 13 डेज के कितने हो जाएंगे, 13 into minus one means minus thirteen points. अब उसको मिले कितने थे, 90 पॉइंट्स, बट उसके माइनस कितने हो गए, 13। तो 90 में से 13 आप माइनस कर दीजिए, 90 माइनस thirteen equal to seventy seven. उसका स्कोर कितना हो जाएगा, 77 score. Next second is, if Shantanu did not attempt any good deed for 7 days in the same month, how much he scored? Same month means यहाँ मार्च मंथ की बात हो रही है, तो मार्च में कितने होते हैं टोटल, थर्टी फर्स्ट। अब यहाँ नॉट अटेम्प्ट का दिया है, मतलब उसने नॉट अटेम्प्ट कितने दिन नहीं किया है, 7 डेज नहीं किया है, तो कितने दिन किया होगा, तो thirty first minus seven means twenty four days उसने उस प्रोजेक्ट को किया होगा। तो 24 डेज किया मीन्स 24 इंटू फाइव कितना हो जाएगा, 120। अब 120 उसके 120 पॉइंट्स उसको मिले, लेकिन उसने किया कितने दिन नहीं, 7 डेज। तो 7 डेज मीन्स डेली का माइनस वन, तो 7 into minus one means minus seven point. तो जो उसको मिले थे उसमें से आपको क्या करना है, 7 माइनस करना है, तो आंसर आ जाएगा 113 score. Third is whose score is greater. तो शांतनु के स्कोर है 113 और विदुषी के है 77, तो स्कोर किसका ज़्यादा होगा, शांतनु, तो आंसर हो जाएगा शांतनु।
Next question number nine is, एक हॉट मेटलिक रॉड है जिसका टेम्परेचर 278 डिग्री है। हॉट मेटलिक रॉड 278 डिग्री सेल्सियस। अब आगे क्या दिया हुआ है, आगे इसने बोला है कि एक मिनट में कितना टेम्परेचर ठंडा हो रहा है उसका, सेवन डिग्री सेल्सियस। तो उसने बोला है कि what will be the temperature after twenty minutes. तो एक मिनट में सेवन डिग्री हो रहा है तो ट्वेंटी मिनट्स में कितना हो जाएगा, तो twenty into seven means one forty degree Celsius ठंडा हो जाएगा। तो जो टोटल है उसमें से आप क्या कर दीजिए, one forty minus two seventy eight minus one forty means one thirty eight degree Celsius after twenty minutes उस रॉड का होगा। ये इसका आंसर होगा।